Vivo T2 Pro। तो गाइज आज मैं आपको बताने वाला हूँ इसी Vivo T2 Pro के कुछ camera tips and tricks, you know camera settings. तो गाइज जिसको यूज़ करने के बाद आपका फ़ोन यूज़ करने का एक्सपीरियंस जो थोड़ा बहुत इंक्रीज हो जाएगा। अगर आप इस स्मार्टफोन से जो फोटोग्राफी है तो वीडियोग्राफी क्लिक करते हो तो आपको बेहतरीन कैमरा क्वालिटी देखने को मिल जाएगी ये टिप्स एंड ट्रिक्स फॉलो करने के बाद। तो प्लीज़ वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखे रहे और आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचाते रहे। हेलो वेलकम दोस्तों, मैं हूं किशोर, आप देख रहे हो Radhe Bits. तो आइए चलिए देखते हैं। तो दोस्तों ये हमारे पास Vivo T2 Pro और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे आपको ड्यूअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है कि जो कैमरा लेंस है वो किसी कॉटन कपड़े से जो आप साफ कर लीजिए, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि हमारे ऐसे फिंगरप्रिंट के निशान रह जाते हैं, उसकी वजह से भी कैमरा क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं आती है। तो गाइस फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ये कैमरा लेंस जो साफ कर लेना है। फिर गाइस जो फ्रंट कैमरा है वो उसको भी आपको साफ कर लेना है, रियर एंड फ्रंट दोनों की मैं यहाँ पे आपको बात कर रहा हूँ। फिर आपको कैमरा ऐप ओपन करनी है। जनरली लोग करते क्या है कि ऐसे ही फोटोज़ जो क्लिक कर देते हैं, नो डाउट ऐसी फ़ोटो बाय डिफ़ॉल्ट अच्छी ही आती है, लेकिन यहाँ पे आपको लॉन्ग टैप करना है और यहाँ पे ब्राइटनेस कम है तो ज़्यादा करनी है, ज़्यादा है तो कम करनी है। फिर आपको फ़ोटोज़ क्लिक करना है। तो अब आप देख सकते हो क्लियरली फ़ोटोज़ आएगा ब्राइटनेस एडजस्ट करने के बाद। यहाँ पे आप देख सकते हो डिटेल्स, और ये हमने जो पहले नॉर्मल फ़ोटोज़ क्लिक की थी वो, तो कुछ इस तरीके से आपको फ़ोटोज़ क्लिक करनी है। और गाइस यहाँ पे एच डी आर जो आपको हमेशा ऑन रखना है, ऐसा नहीं रखना है, यहाँ पे आपको ऑटो पे रखना है। हाई डायनामिक रेंज यानी कि बैकग्राउंड में जो दिख रहा है वो। और यहाँ से आप जो कलर इन्हेंस कर सकते हो जैसे कि नेचुरल कलर, और यहाँ पे आप देख सकते हो नेचुरल कलर इनेबल, तो यहाँ पे आप कलर भी आप चाहो तो यहाँ से चेंज कर सकते हो। और गाइज इसके अंदर आपको फिल्टर्स लगाने तो यहाँ पे पेंसिल का आइकन है, वहीं पे आपको टैप करना है। यहाँ पे जैसे गाइज यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको अलग अलग फिल्टर्स देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप सभी फिल्टर्स को यूज़ करके फोटोग्राफी जो कर सकते हो। फिर गाइज यहाँ से आप जो जूम कर सकते हो टेन एक्स तक, यहाँ पे मैक्सिमम जूम होता है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो, तो आप टेन एक्स जूम कर सकते हो। और जैसे यहाँ पे आप अगेन आते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो फ्लैश लाइट जो ऑन करनी तो डायरेक्टली यहाँ से आप फ्लैश ऑन कर सकते हो, जैसे कि ये जो फ्लैश लाइट है वो काम करेगा। जस्ट एग्जांपल यहाँ पे आप देख सकते हो ऐसे फ्लैश लाइट वर्क करती है यहाँ पे। और यहाँ पे ऑरा लाइट है गाइस, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ऑरा लाइट, तो यहाँ पे ऑरा लाइट ऑन हो चुकी है। डायरेक्टली यहाँ से आप ऑरा लाइट भी यूज़ कर सकते हो, बट इसके कुछ सेटिंग्स नहीं दिए, जैसे कि वीवो वी थर्टी या तो वी ट्वेंटी नाइन के अंदर जो आता है एडजस्ट करने का ऑरा लाइट का कलर चेंज होता है, ऐसा यहाँ पे कुछ भी नहीं है। यहाँ से ऑरा लाइट आप जो कर सकते हो। और गाइस बात करते हैं सेल्फी की, तो जैसे आप सेल्फी कैमरा ओपन करते हो तो यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आप देख सकते हो एच डी, यहाँ पे एच डी पोर्ट्रेट आपको लेना है तो इसको इनेबल रखना है, या तो एच डी ऑटो पे भी रख सकते हो। और आपका बैकग्राउंड पीछे का कितना ब्लर आए वो आपको चेंज करना है, तो यहाँ से आप एफ वाला ऑप्शन दे सक देख सकते हो, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ जीरो पॉइंट नाइन्टी फाइव करना है। फिर आपको जो पिक्सल क्लिक करनी कुछ इस तरीके से, तो आप देख सकते हो हमारा बैकग्राउंड जो अच्छा खासा ब्लर हो चुका है। यहाँ पे कुछ भी मतलब क्या रखा है बैकग्राउंड में वो भी पता नहीं चलेगा। तो यहाँ से आप बहुत ज़्यादा ब्लर कर सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ पे आपको फिल्टर्स वगैरह लगाने तो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं।
जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो ये सभी फीचर्स जो सेल्फी कैमरे के लिए ही दिए गए हुए, आपको इनमें से जो पसंद है आप सिंपली यूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ पे फ़िल्टर्स भी अवेलेबल है, जो फिल्टर आपको लगाना है लगा सकते हो। क्लासिक के अंदर आपको ये सारे इफेक्ट देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हो बहुत सारी इफेक्ट यहाँ पे अवेलेबल है, उसको आप एडजस्ट भी कर सकते हो कितना रखना है। फिर गाइज यहाँ पे आता है नाइट। नाइट के अंदर आप सेल्फी कैमरे से वीडियो फ़ोटोज़ क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शंस मिलता है। यहाँ पे ब्यूटी वगैरह, स्किन स्मूथनेस, वो सारे ऑप्शंस अवेलेबल है, तो यहाँ से आप वो सारी चीज़ें भी एक्सेस कर सकते हो। इवन नाइट में आप यहाँ पे टेन एक्स जूम करके फ़ोटोज़ क्लिक कर सकते हो नाइट मोड के अंदर। और यहाँ पे आप देख सकते हो ट्राइपोड मोड, यानी कि यहाँ पे आप ट्राइपोड मोड इसको इनेबल कर देते हो तो अपने ट्राइपोड पे फ़ोन रखा स्टेबल आता है फोटो, उस तरीके का यहाँ पे आपको मिलता है। इवन यहाँ पे नाइट फिल्टर्स भी है जो कि स्पेशली नाइट फोटोग्राफी के लिए ही बनाए गए हुए हैं। यहाँ पे ढेर सारे अलग अलग नाइट फिल्टर्स अवेलेबल है गाइस, तो यहाँ पे आप ये वाले भी यूज़ कर सकते हो अगर आप नाइट फोटोग्राफी करना चाहते हो तो। और गाइज़ यहाँ पे बात करते हैं पोर्ट्रेट की, तो रियर कैमरे के अंदर भी आपको वही सेम प्रोसेस है। यहाँ पे ज़्यादा ब्लर करना है तो जीरो पॉइंट नाइन्टी फाइव कर देना है। अदरवाइज़ यहाँ पे आपको पोर्ट्रेट के अंदर अलग अलग ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो अलग अलग स्टाइल यहाँ पे अवेलेबल है। बट यहाँ पे फ्लिकर हो रहा है नाइट में, अगर आप आउटडोर जाके इसको प्रॉपरली यूज़ करोगे तो आपको डेफिनेटली बहुत ही मज़ा आएगा। यहाँ पे अलग अलग फिल्टर्स अवेलेबल है पोर्ट्रेट के लिए भी। और यहाँ से आप जो है वो चांद की फ़ोटो लेना है सुपर नाइट, नहीं चांद की नहीं, यहाँ से आप ऑटो सुपर नाइट कर सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ पे भी आपको फ्लैश लाइट ऑन करनी है तो कर सकते हो पोर्ट्रेट फ़ोटो के अंदर। और एच डी आर चाहो तो आप पोर्ट्रेट में भी इनेबल रख सकते हो। अब गाइस बात करते हैं वीडियो की, तो यहाँ पे आपको वीडियो फोर के में रिकॉर्ड करना है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करते हो तो फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो रियर कैमरे से। और यहाँ पे आप जो वो जूम टेन एक्स तक जूम कर सकते हो वीडियो रिकॉर्ड करने के बाद। और रही बात सेल्फी कैमरे की, तो यहाँ पे सेल्फी कैमरे में ten eighty P thirty F P S तक आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। यहाँ पे अलग अलग फिल्टर्स अवेलेबल है, तो आप इनमें से जो चाहो वो फिल्टर्स लगा सकते हो। यहाँ पे आपको ब्यूटी का भी ऑप्शंस मिलता है। और पोर्ट्रेट वीडियो शूट करना है रियर कैमरे से तो यहाँ पे ऐप का एक ऑप्शन है, वहीं पे क्लिक करना है। और एपर्चर जो यहाँ पे आप देख सकते हो वन पॉइंट ज़ीरो, यानी कि यहाँ तक ये वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, तो ये भी मुझे अच्छा लगा। रियर कैमरे में आपको पोर्ट्रेट वीडियो शूट करना है तो सेम वही प्रोसेस है, यहाँ पे ऐप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको जो जीरो पॉइंट वन कर देना है तो आपका पोर्ट्रेट वीडियो शूट हो जाएगा। और गाइस वीडियो जब भी शूट करो तो ऐसे ही मत करना, यहाँ पे आपको लॉन्ग टैप करना है, ब्राइटनेस कम है तो ज़्यादा करनी, ज़्यादा है तो कम करनी है, फिर आप वीडियो रिकॉर्ड करना। तो क्या होता है कि ऐसे हम जो फोटोज़ क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो नाइट में करो या दिन में, कुछ इस तरीके से आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है ताकि सभी जगह का लाइटिंग कंडीशन आपको ढंग से मिले। अभी आप देख सकते हो हम बिना ऐसे लाइट किए ऐसे करेंगे तो इतना भी अच्छा नहीं आएगा, ब्राइटनेस प्लस माइनस होती रहेगी। यहाँ पे आप देख सकते हो लाइव डेमो, ये ब्राइटनेस एडजस्ट करने के बाद
तो क्या होता है कि ऐसे तो यहाँ पे आप देख सकते हो नाइट में करो या दिन में कुछ इस तरीके से आपको वीडियो रिकॉर्ड करना है ताकि से लाइट की ऐसे करेंगे तो इतना भी अच्छा नहीं आएगा।
और ये हमने ब्राइटनेस एडजस्ट करने किए बिना वीडियो शूट किया था।
Brightness plus.
तो यहाँ पे ये बिग डिफरेंट है गाइज, ये आपको ऑब्वियसली यूज़ करना चाहिए। अगेन यहाँ पे आप फोटोज़ में आते हो, सेटिंग्स पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं। जस्ट एग्जांपल आपको फुल स्क्रीन में फोटोज़ क्लिक करना है तो यहाँ पे फुल स्क्रीन में फोटोज़ क्लिक कर सकते हो। यहाँ पे आपको सेकंड्स काउंट करवानी है, यानी कि थ्री सेकंड्स में ऑटोमेटिकली फोटोज़ क्लिक हो जाए, टेन सेकंड्स में, वो है यहाँ पे आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पे वाटरमार्क लगाना है फोटोज़ के अंदर तो यहाँ पे आपको टेक्स्ट पे क्लिक करना है तो यहाँ पे आपका वाटरमार्क आ जाएगा। इसको आप कस्टमाइज़ भी कर सकते हो, वाटरमार्क के अंदर आपका नाम लिखना है तो लिख सकते हो। जस्ट एग्जाम्पल मैं यहाँ पे Radhe Bits लिख देता हूँ और यहाँ पे हमें सेव कर लेना है। तो जैसे कि यहाँ पे आप सेव कर लेते हो तो यहाँ पे आपको वाटरमार्क के अंदर बैक आ जाना है और फ़ोटोज़ क्लिक करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमने फ़ोटोज़ क्लिक किया वहाँ पे वाटरमार्क हमारा आ चुका है, Vivo T two Pro five G Radhe Bits. तो कुछ इस तरीके से वाटरमार्क भी आप यहाँ पे लगा सकते हो। अगेन सेटिंग्स पे आप टैप करते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो ऑटो फोकस का ऑप्शन है और मैन्युअली भी है। तो यहाँ पे आप चाहो तो मैन्युअली कर सकते हो, otherwise auto focus best option है, ऑटोमेटिकली फोकस कर लेता है। यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे आप करीब जाओगे किसी सब्जेक्ट के पास तो ऑटोमेटिकली जो डिटेक्ट कर लेता है और फ़ोटोज़ बहुत ही बढ़िया आती है। यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से फ़ोटोज़ क्लिक होती है। अगेन गाइज हम बैक आते हैं, सेटिंग्स में जाते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो इफेक्ट, इफेक्ट डायरेक्टली यहाँ से आप जो प्लस माइनस कर सकते हो। जैसे कि कलर यहाँ पे आप देख सकते हो जो बैकग्राउंड में है वो बहुत ही सही आ रहे हैं, फिर फीके हो जाते हैं। तो कभी कभार लगता है आपको कलर प्लस करना है तो यहाँ पे आप कलर हंड्रेड परसेंट प्लस कर सकते हो, अदरवाइज कम भी कर सकते हो। और गाइस बात करते हैं वीडियो सेटिंग्स की, तो यहाँ पे भी आपको वही ऑप्शंस मिलता है। जैसे कि इस फ़ोन के अंदर आपको मूवी रिकॉर्ड करनी है तो आप कर सकते हो। टू एक्स ऑप्टिकल जूम आता है, फोर के थर्टी एफ पी एस तक आप जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो मूवी। और यहाँ पे स्टेबलाइजेशन आप चाहो तो ऑन कर सकते हो ताकि आपका फ़ोन ऐसे हिलता है तो वीडियो स्टेबलाइजेशन आपको ऑन रखना है। और गाइस मोर पे आप क्लिक करते हो तो जो 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है वहीं से आप फोटोज़ क्लिक करना चाहते हो तो यहाँ से आपको क्लिक करनी है। तो आप देख सकते हो डार्क डार्क यहाँ पे जो डिटेल्स है फ़ोटोज़ की, और आप चाहे कितना भी जूम कर लो यहाँ पे पिक्सल्स जो क्लियरली दिखाई देते हैं अगर आप 64 मेगापिक्सल से फ़ोटोज़ क्लिक करते हो तो। और गाइज अगेन यहाँ पे आप मोर पे क्लिक करते हो और पैनोरामा का ऑप्शंस मिलता है, जैसे कि आपको पूरा एरिया कैप्चर करना है तो यहाँ पे आप कुछ इस तरीके से फ़ोन को 360 डिग्री में रोटेट करोगे तो आपका पैनोरामा फ़ोटोज़ क्लिक होता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे दो कीबोर्ड रखे हुए, यहाँ पे हमारा कंप्यूटर टेबल है। तो ये सारा फोटोज़ आप ऐसे लॉन्ग फोटोज़ भी क्लिक कर सकते हो। अगेन मोर पे क्लिक करते हो तो स्लो मोशन यहाँ पे शूट कर सकते हो, टाइम लैप्स यहाँ से शूट कर सकते हो, स्नैपशॉट्स यहाँ पे आप जो शूट कर सकते हो, ड्यूअल व्यू वीडियो यहाँ पे दोनों कैमराज एक साथ आप यूज़ कर सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे आप इसकी साइज़ भी प्लस माइनस कर सकते हो, आपको जितनी चाहिए उतनी। हार्ट शेप में चाहिए तो भी यहाँ पे अवेलेबल है और वर्टिकल चाहिए तो भी यहाँ पे अवेलेबल है, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हो सर्कल वाला, और इसको आप कहीं पे भी जो एडजस्ट कर सकते हो कुछ इस तरीके से।
और यहाँ पे एक ऊपर ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक करते हो तो कुछ इस तरीके से भी ड्यूअल व्यू वीडियो ओपन होता है। इवन यहाँ पे आपको कोई जूम का सपोर्ट नहीं मिलता है, बट आप जो वो पीछे का कैमरा फाइव एक्स तक जो जूम कर सकते हो ड्यूअल व्यू वीडियो के अंदर। तो दोस्तों इस सारी सेटिंग्स को आपको ऐसा लगता है कि सेटिंग्स ख़राब हो चुकी है तो रीसेट करना है तो आप सेटिंग्स में जा सकते हो, मोर सेटिंग्स पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आप देख सकते हो रीसेट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, कंफर्म कर लेना है, तो आपके फ़ोन के सारे सेटिंग्स जो रीसेट हो चुके हैं। तो गाइस जैसे आप कंपनी में से नया लाए थे ठीक वैसे सेटिंग्स इस फ़ोन के अंदर फिलहाल हो चुके हैं। तो आई गाइस कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपका कोई भी सुझाव हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि मैं रोजाना ऐसे ही वीडियो लेकर आता रहता हूँ। Thanks for watching this video. आज के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। Thank you so much, bye bye friends.